जीला दंतेवाडा, जीला दूर्ग, बलोदा बजार जीला, साथ ही महासमुंद जीला के द्वारा स्वास्था विभाग में विबिन पदो पर भरती हेतु विज्यापन जारी किया गया है और इस विडियो में आपको भरती प्रक्रिया की संपूर्ण इन्फॉर्मेशन प्रोवाइट किया गया है तो विडियो के अन तक बने रहें चलिए सबसे पहले जो आपका जीला है बलोदा बजार भाटा पारा के लिए जो वेकेंसी आई है कारला मुख्य चिकित स्वास्ताय अधिकारी के द्वारा उसकी डिटेल यहाँ पे आपको बता दें तो जो पदो का विवरन है कुछ इस प्रकार से है सबसे पहले यहाँ पे मेडिकल मैक्रोबाउलोजिस्ट के लिए वेकेंसी जारी की गई है यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन दी गई है उसे आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडिया प्रोवाइट की गई है वहाँ से क्वालिफिकेशन डिटेल अच्छे से पढ़ सकते हैं और यहाँ पे जो अगली जो पोस्ट है वो सिनियर साइंटिस्ट के लिए है साथ ही जो आगे की पोस्ट है वो साइंटिस्ट के लिए है और साथ ही लाब टेक्निशन का यहाँ पे टोटल नौ पदो पर भरती प्रक्रिया की जा रही है ठीक है और अगला जो post है वो lab attendant के लिए है जिसमें total दो पदो पर भरती की जा रही है और अगला जो post है वो data entry operator के लिए है data entry operator के दो पदो के लिए जीला बलोदा बाजार में भरती की जा रही है यहाँ पे data entry operator के लिए आपको qualification 12th मांगी गई है साथ ही one year diploma in computer application और यहाँ पे at least one year experience in MS office work मांगी गई है experience को यहाँ पे necessary नहीं किया गया है यदि experience ना हो तो भी आप apply ज़रूर करें ठीक है अगली जो post है वो sweeper या cleaner की है जिसमें total दो पदो पर भरती प्रक्रेक की जाएगी sweeper के यहाँ पे 5th class password मांगी गई है ठीक है यहाँ पे दोस्तों नीचे जो है वो विज्ञापन के लिए नियमिम सर्थे दीगी जिसे आप PDF से एक बार जरूर पढ़ ले और यहाँ जो भरती प्रक्रिया है यदि इसमें आप apply करना चाहते हैं तो यहाँ पे walk-in interview है इन पद आजे तक की होगी और इस जो walk-in interview होगी उसमें आपको apply करने के लिए एक form फिल करना होगा form का link हमने video description में दिया हुआ है वहाँ से download कर print करवा कि आप उसको fill करके दिये हुए walk-in interview date में जा सकते हैं यदि आप apply करना चाहते हैं तो ठीक है और दोस्तों यहाँ जो बलोदा ब पाजार भाटापारा के द्वारा ही अलग से और notification जारी किया गया है जिसमें stop nurse वह अन support stop के रिक्त पदों पर भरती की जा रही है यहाँ पर यह जो notification है वो आप देख रहे होंगे stop nurse के यहाँ पर 20 पदों के लिए भरती की जा रही है और stop nurse के लिए जो विग्यता मांगी ग ही है साथ ही live registration in 36 का nursing counseling board में और stop nurse के लिए आपका जो walk in interview होगा वो 12 मई 2021 को होगा timing जो रहेगी वो 10 बजे से लेके दो पहर 2 बजे तक का होगा address जो होगा वो CMHO office बलोदा बजार है यहीं पर आपका walk in interview होगा और अगला जो post है वो housekeeping staff का है जिसमें total 8 पदों पर रिखती है औ और यहां पर 8 पास होट मांगी गई है housekeeping staff के लिए housekeeping staff को जो walk in interview date है वो 13-5-2021 है जो timing है वो 10 बजे से लेकर के दो पहर 12 बजे तक का होगा CMHO office बलोदा बजार बही अगली जो post है वो security personal के लिए है यहां पर total 8 चार पदों पर भरती प्रक्रिया है security personal के लिए और यहां पर जो qualification मांगी गई है security guard के लिए वो हाया सेकंडरी पास यानि की 12th पास हुट मांगी गई है और minimum one year experience मांगी गई है security guard government या semi government या private institute में ठीक है यहां पर जो walk in interview होगा security guard के लिए वो 13-5-2021 को होगा 12 बजे से लेकि साम 5 बजे तक CMHO office बलोदा बजार में यहां पर भरती प्रक्रिया से नियम को सर्थे दी गई है जिसे आप एक बार जरूर पढ़ लें यहां पर दोस्तों इन पदों के लिए apply करने पर मतलब की जो staff nurse housekeeping staff और security personal है यदि आप इन पदों पर apply करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको fees pay करना होगा फीस यहां पर कुछ इस प्रकार से है ST, SC female या विकलांग के लिए आविदन सुल्क 100 रूपए रखी गई है और OBC candidate के लिए यहां पर 200 रूपए fees paid करना होगा जो general category है उसको 300 रूपए fees यहां पर pay करना होगा और यहां जो fees है वो आपको online paid करना होगा online कैसे करेंगे आप यहां पर fourth number का point आप देखें आविदन स Google के लिए आपको एक website दिया गया है इस website में क्लिक करेंगे तर्थपस्चात government department name यहां पर step दिया गया है ठीक है चलिए वो step आपको एक बार करके दिखा देते हैं ताकि आप fees pay कर सकें इस post पर apply करने के लिए सबसे पहले आपको जो site दिया गया है online sbi.com इसे अपने google पर search करना होगा उसके बाद यह homepage open होगा जिसमें option है menu bar में sb collect करके उसे आप click करेंगे click करने के बाद एक नया page open होगा कुछ इस प्रकार से वहाँ पे एक tick box रहेगा उसे आप click करें उसके बाद process option पर click कर दें ततपस्चात एक नया page open होगा जिसमें आपको state of corporate institute select करना होगा इसमें आप 36 गड़ सेलेक्ट करेंगे उसके बाद जो अगला option है type of corporate या institute उसमें ठीक है उसके बाद यहाँ पर government department को आप select करेंगे तो एक नया option खुलेगा जिसमें आपको cheap medical and health officer बलोदा बजार इसे आपको click करना होगा ठीक है उसके बाद यहाँ पर नया option open होगा select payment category का तो यहाँ पर recruitment for NHM department option select करेंगे इसे select करने के बाद एक नया page open होगा जिसमें आपक उसमें applicant name यानि की अभिरती का नाम और father's या spouse name यहाँ पर देना है साथ ही mobile number आपका date of birth, address, mail id, category, physical challenge है yes या no ठीक है gender यहाँ पर select करेंगे और post name आपकी spot के लिए apply कर रहे है वो यहाँ पर type कर दें उसके बाद post code जो notification है वहाँ से देख लें कि वो जो post आप apply करने है वो कौ fulfillment फिस यहाँ पर show हो जाएगा ठीक है पत के लिए और यहाँ पर उसके बाद जो capture code है उसे आप डालेंगे अपना mail id डालेंगे फिर जो submit option है उसको click करेंगे तो submit हो जाएगा आपका उसके बाद payment को option open होगा यहाँ पर confirm करने के लिए आपका data confirmation page होगा उसे आप confirm कर देंगे confirm करने के बाद payment gateway option खुल जाएगा इसे आप net banking के द्वारा या debit card से other bank के साथ या UPI के द्वारा भी payment कर सकते हैं या आपका last option होगा इसके बाद payment हो जाएगा आपके OTP वगेरा process होने के बाद दोस्तों जब payment हो जाएगा तो वहाँ पे एक number register number आएगा ठीक है वहाँ पे payment का उसे आप save करें कहीं पे note करके रखें वो आपके form में काम आएगा payment करने के बाद जो transaction ID मिलेगा उसे आप note करेंगे note करने के बाद क्या करना होगा आपको जो notification में आपका जो walk in interview date बताया गया है उस दिन यह जो आपको screen पे दिख रहा है वो form format है ठीक है यह form आपको by self fill up करक के वहाँ पे walk in interview date में जाना है और जो आपने payment किया है उसका transaction ID यहाँ पे fill करना होगा ठीक है यहाँ पे देख सकते हैं सुलक का विवरन देना होगा सुलक की राशी आपने कितना paid किया और यहाँ पे उसका transaction number देना होगा ठीक है यह form fill करके अपने document ले करके जो walk in interview date है वहा यहाँ जो भरती विग्यापन है वो कारेला सिविल सरजन स्यम्भू ख्याला एस्पताल अधिक्छक जीला चिकित साला दंते वाडा के लिए है जी दोस्तों जीला दक्षिन बस्तर दंते वाडा के द्वारा यहाँ पे walk in interview लिया जा रही है जो जिन पदो पर walk in interview लिया जा परकार है वो किछ इस प्रकार से है सबसे पहले आपका यहाँ पर पेडियो डिस्क्रिप्सन से जो पीडियाप लिंक दिया है वहां से अच्छे से एक बर पढ़ ले वे और अगला जो पद है वो medical officer के लिए है जिसमें एक पदो पर भरती प्रक्रक्रक की जा रही है और microbiologist के लिए यहाँ पर microbiologist के तीन पदों के लिए भरती प्रक्रक की जा रही है microbiologist के जो salary होगी वो यहाँ पर 40,000 रुपए पर मंथ दिये गए है qualification यहाँ पर जो मांगी गई है वो आप देख लें और जो अगला जो पद है वो mlt technician के लिए mlt technician के 14 पदों पर भरती प्रक्रक क चीज आ रही है जीला दंते वाड़ा के द्वारा और जो mlt technician की यहाँ पर salary दी गई है वो 14,000 रुपए पर मंथ दिया गया है mlt के लिए यहाँ पर दोस्तों डेमेल्टी या बीमेल्टी कोर्स यदि आपने की हुए है तो apply कर सकते हैं ठीक है और यहाँ पर जो walk-in interview date है वो प्रतेक सनिवार को virtual interview का link प्रिथक से भीजी जाएगी यानि कि यदि आप इस form वेकेंसी पर apply कर लेते हैं तो आपको आपके whatsapp पर एक link provide किया जाएगा जिसमें इंटेर्यू जो virtual interview है उसकी जानकारी दी जाएगी ठीक है और जो virtual interview address है वो यहाँ पर जिला दिक्षिड बस् इसके लिए दोस्तों आपको online apply करना होगा इसे आप अपने mobile से ही apply कर सकते हैं जो online form apply का link है वो हमने video description में दिया हुआ है वहाँ से वह link आप click करते हैं तो डारेक्ट जहां से आपको form fill करना है वो open हो जाएगा ठीक है और यदि कोई confusion हो तो comment के माध्याम से हमें पूछ सकते हैं चलिया जो अगली वेकेंसी है जिला महा समुन के द्वारा उसे आपको बता दें दोस्तों कारला मुख्य चीकित्साइवं स्वासय अधिकारी जिला महा समुन के द्वारा भी यहाँ पर वेकेंसी जारी की गई है जो जिन पदों पर वेकेंसी है वो कुछ इस प्रकार से है पहला medical microbiologist और second senior scientist का है यहाँ पर इन पदों पर apply करने के लिए जो walk-in interview date है वो 8-5-2021 है प्राता साड़े 10 बजे से अगला जो पद है वो scientist के लिए है इन तीनों पदों पर यदि आप apply करना चाहते हैं तो 8 मही 2021 को walk-in interview होगा इसके लिए और अगला जो पद है वो medical lab technologist के लिए है यहाँ पे जो date है वो 10-5-2021 है और समय प्राता साड़े 10 बजे से है अगला जो post है वो data entry operator के लिए यहाँ पे जो timing दी गई है वो 11-5-2021 को होगा प्राता साड़े 10 बजे से अगली जो post है वो lab assistant के लिए है जिसमें बारा मई 2021 को walk-in interview होगा सुबह साड़े 10 बजे से और अगली जो post है वो sweeper के लिए यहाँ पे sweeper के लिए दिनांक 13-5-2021 को प्राता साड़े 10 बजे से walk-in interview होगा और इन पदों पर जो walk-in interview होगा वो उसका लिए address है कारेला मुख स्वास्थादिकारी जीला महाशमुन ठीक है और इन पदों पर यदि आप apply करना चाते हैं या जो इनकी भरती भरती से संबंदी तो जो भी निया में सरते हैं योग्यता है उसको आप हमने वीडियो के description में पेडियाफ लिंग दिया हुआ है वहां से आप जो भी qualification वगिर आपको information लेनी है वो ले सकते हैं और इन पदों पर apply करने के लिए आपको क्या करना होगा तो यहां पर walk-in interview है जो दिये हुए date में आप वहां पर जाएंगे और इसके लिए एक form का format है जिसे हमने विडियो के description में दियो हुआ है वह form format आप फिल करके दियो हुए date में जाएंगे जो walk-in interview है उसके लिए ठीक है दोस्तों चलिए अगली जो जिला है हमारा दुर्ग जिला वहां के लिए भी जो vacancy है है उसके बारे में आपको information दे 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 दोस्तों जो जिला दुर्ग है कारे मुख की चिकितस है उन स्वास्त है अधिकारी इसके लिए भी यहां पर walk-in interview date दिया गया है इसक्रीन पर आप देख रहे हैं जो walk-in interview date है वह 10 मई 2021 को 10 बज़े से साड़े 12 बज़े तक आपका आवेदन का पंजियन होगा इन पदो पर जो vacancy है उसमें apply करने के लिए आपको form fill करना होगा उसको fill करके जाना होगा और यहां पर जो timing दी गई है जो address है वो कारे मुख की चिकितस है अधिकारी जीला दुर्ग है आवेदन प्रस्तूत करने है तो जो निर्धारित समय दी गई है वो साड़े 10 बज़े से लेके साड़े 12 बज़े तक का होगा उसके बाद उसी दिन ही आपका पात्र चैन सुची का प्रकार्शन किया जाएगा साम 4 बज़े से ठीक है आवेदन संख्या अधिक होने पर अगामी तिति की जाएगी ठीक है और जिन पदो पर वेकेंसी है वो कुछ इस प्रकार से है यहाँ पर मेडिकल मैक्रोबालोजिस्ट के साथ ही या सिन्यर साइंटिस्ट की एक पदो पर भरती पर करें लिजा रही है और अगली जो पोस्ट है वो साइंटिस्ट के लिए है यहाँ पर साइंटिस्ट के एक पत के लिए भरती लिजा रही है और इन पदों पर यह दि आप अप्लाई करना चाते हैं ठीक है तो यहाँ पर आवेदन पत्र के साथ यहाँ पर आवेदन फार्म भी आपको फिल करना होगा जो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्द है और यहाँ पर उसक चम अधिकारी दोरह जारी जाती प्रमाण पत्रा मोलनिवास प्रमाण पत्रा और यहाँ पर अनाबत्ती प्रमाण पत्रा भी आपको वाक इंटियूर्य डेट में वहाँ पर ले जाने होंगे ओरिजिनल के साथ चिरॉक्स भी ठीक है तो उम्मित करते हैं कि आपको दिया अच्छे से समझ आया होगा वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो लाइक जरूर करें और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल में नए हैं पहली बार आए हैं तो इस तरह के इंफॉर्मिशन के लिए आप हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर करें हम इस तरह के ऑथन्ट जो इनफॉर्मिशन है वो प्रोवाइट करते हैं और डेट ना निकल जाए आपको इनफॉर्मिशन लेट से मिले इससे चाहिए कि आप चैनल सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हर एक अपडेट से आप आउगत रहें